हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज मैं आपको अपनी salary के बारे में बताने वाला हूं कि मुझे फ़र्स्ट salary कितनी मिली है Africa में, कितना टाइम लगा मुझे salary को रिसीव करने में, कब अकाउंट में क्रेडिट हुई, कैसे कैसे प्रोसीजर होता है salary के लिए यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे एक salary का प्रोसीजर है, टाइम लिमिट है कि कब आपको क्रेडिट होती है, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ। और पर्सनली मैं अपनी salary बताने वाला हूँ कि मुझे salary कैसे मिली और कितने टाइप की salary मिली। यहाँ पे salary के टाइप भी होते हैं फ्रेंड्स Africa में, ओके। तो इसलिए मैं आज आपको सब कुछ बताऊंगा salary से रिलेटेड। और ये salary फ्रेंड्स डिपेंड करती है आप किस लेवल पर हो, मैनेजरियल, एग्जीक्यूटिव या फिर उससे नीचे लोअर लेवल पर हो, तो इस हिसाब से थोड़ा salary वेरी करती रहती है, ऊपर नीचे होती है। कोई बोलते हैं मुझे कमेंट कर करके कि इतनी salary नहीं मिलती, 400 डॉलर मिलते हैं खाली, 500 डॉलर मिलते हैं। अरे फ्रेंड्स, अब बताओ किसी की salary यहाँ इंडिया में अगर आठ दस हज़ार रुपये है, उसको वहाँ जाके 400-500 डॉलर मिल रहे हैं, तो उसके लिए तो वो बेटर ही है ना। 400-500 डॉलर का मतलब होता है कि 30 से पैंतीस हज़ार। अब यहाँ पे आठ दस हज़ार रुपये कमाने वाला वहाँ जाके अगर तीस पैंतीस हज़ार रुपये भी कमा ले रहा है तो उसके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा है, है ना। और जो यहाँ पे इंडिया में तीस पैंतीस हज़ार रुपये कमा रहा है उसके लिए साठ सत्तर हज़ार रुपये वहाँ पे जाके अच्छे हैं। तो फ्रेंड्स, ये salary का क्राइटेरिया इस बेस पे देखा जाता है, ये नहीं कि भाई हर किसी को उतना ही मिल रहा है। हर किसी को तो 400 डॉलर जाके नहीं मिल सकता ना Africa में, किसी को ज़्यादा मिलेगा ही, जिसका ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा, जिसको ज़्यादा काम आता है, या फिर मैनेजरियल लेवल पे। तो इस बेस पे salary डिपेंड करती है। तो पर्सनली चलिए मैं अपना बताता हूँ कि कैसे salary मुझे मिली और कितनी salary मिली। और फ्रेंड्स, ये वीडियो को लाइक कर देना बढ़िया वाला, ठीक है, और चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको ऐसी जानकारी मैं देता रहूँ। और भी चीज़ें मैं यहाँ पे दिखाऊंगा आपको, बट अभी मैं ओनली आपको नॉलेज दे रहा हूँ Africa के बारे में, क्या क्या यहाँ पे प्रोसीजर है, हर चीज़ के बारे में नॉलेज दे रहा हूँ। उसके बाद मैं एक्सप्लोर करूँगा यहाँ की हर चीज़ों को, और जितने भी यहाँ पे बाहर आउटसाइड आउटिंग करके मैं आपको सारी वीडियोस दिखाऊंगा Africa की। ओके फ्रेंड, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो फ्रेंड्स, जो मेरी यहाँ पे फर्स्ट salary मुझे मिली है वो मुझे मिली है पूरे तीन महीने बाद, क्योंकि फ्रेंड्स Africa में बहुत सी कंपनीज, बहुत सी क्या ज़्यादातर कंपनीज का यही यहाँ पे प्रोसीजर होता है Africa में कि वो salary तीन तीन महीने में क्रेडिट करते हैं। और कौन सी वाली salary, जो आपकी होम salary होती है, जो आपको डॉलर्स में मिलती है। तो जो आपको होम करेंसी में salary मिलेगी, जो आपको घर ले जाने के लिए मिलेगी, वो आपको तीन तीन महीने में क्रेडिट होती है। और जो आपको लोकल salary होती है वो आपको हर महीने मिलती है वहाँ के लोकल करेंसी में। जैसे मैं Africa में हूँ तो मुझे यहाँ पे नायरा मिलते हैं। जैसे सपोज़ करिए मुझे जो अपना मैं बता रहा हूँ, मुझे जो यहाँ के लोकल करेंसी मिलती है वो 84,000 नायरा मिलते हैं। मतलब कि इंडियन करेंसी में अगर हम इसे कन्वर्ट करें तो 16 से सत्रह हज़ार रुपये बनते हैं मुझे यहाँ लोकल खर्च करने के लिए, मेरे खाने पीने के लिए, मुझे घूमने फिरने के लिए, मेरे एंटरटेनमेंट के लिए यहाँ पे मुझे सोलह सत्रह हज़ार इंडियन करेंसी के हिसाब से सोलह सत्रह हज़ार रुपये मुझे यहाँ पे मिलते हैं लोकल। देखिए फ्रेंड्स, ये होते हैं नायरास, ये नायरा है 500 का 10 का 20 का 5 का मेरे पास। ये नायरा सभी मैंने कुछ रखे हुए अपने पास। जेब में थे तो मैंने सोचा कि आपको भी दिखा दूँ। ये नायरा है। तो फ्रेंड्स, इंडिया का एक रुपया Africa के नायरा के पाँच के बराबर है फ्रेंड्स। यानी कि जो यहाँ का ही 500 का डॉलर है, मतलब डॉलर बोलो या नायरा, ये जो 500 नायरा है ना, ये ये 500 का ये ये देखो 500 लिखा है इसमें, है ना। ये 500 का जो, ये जो 500 नायरा है, 500 का जो नोट है ये वाला, इसकी इंडिया में वैल्यू कितनी है पता है? इसको डिवाइड कर दो पाँच से, यानी सौ रुपये। ये जो 500 का नोट आपको दिख रहा है नायरा का, ये इंडिया के सौ रुपये के बराबर है। तो वैल्यू यहाँ की ये है, इंडिया का एक रुपया नायरा के पाँच के बराबर है। और फ्रेंड्स, ये नायरा ना थोड़े हार्ड हार्ड से हैं, मतलब ये जो कागज़ का टुकड़ा है ये थोड़ा हार्ड है। इंडिया के थोड़ा सॉफ्ट से होते हैं ना, इनको काउंट करने में भी थोड़ा मतलब मुझे टाइम लगा, टाइम लगता है इनको काउंट करने में भी, थोड़ा हार्ड नोट है। कोई कोई तो ये प्लास्टिक जैसे हैं, जैसे ये देख रहे हो ना, ये जो बीस का है, ये ग्रीन टाइप का कलर का दिख रहा है ये वाला, ये बीस का है, ये ग्रीन वाला है ना, ये थोड़ा ये प्लास्टिक का है पूरा। ये जो ट्वेंटी का जो आपको नायरा दिख रहा है, ये ये एक प्लास्टिक का नोट है पूरा। और बाकी जो ये है ये तो कागज़ का ही है, लेकिन ये बहुत हार्ड है, थोड़ा मोटे मोटे इसके कागज़ हैं, तो इसको काउंट करने में थोड़ा टाइम लगता है। जैसे इंडिया के तो फटफट फटफट फट हाथ में हाथ में लेते ही फटफट काउंटिंग हो जाती है, इनको थोड़ा काउंट करने में टाइम लगता है, ये थोड़ा हार्ड पेपर है इनका। और जो मेरी होम salary करेंसी है, जो मुझे यूएस डॉलर में जो salary मिलती है फ्रेंड्स, वो मुझे मिलती है अभी 700 डॉलर। क्योंकि मैं यहाँ पे अभी फ़र्स्ट टाइम आया हूँ तो मुझे इसलिए salary का उतना आइडिया था नहीं, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि यहाँ पे और ज़्यादा जो है मुझे मिल सकता था, बट मुझे यहाँ पे जो मिल रहा है अभी स्टार्टिंग में 700 डॉलर की salary मुझे यहाँ पे होम करेंसी में मिल रही है, और वो भी मुझे तीन महीने बाद क्रेडिट हो रही है, यानी सात तिया इक्कीस सौ डॉलर। इक्कीस सौ डॉलर मुझे तीन महीने में यहाँ पे मिले हैं, जो मुझे डायरेक्ट मेरे इंडियन करेंसी के अकाउंट में, जो मेरा इंडियन बैंक में जो अकाउंट था वहाँ पे डायरेक्ट क्रेडिट हो गए। तो फ्रेंड्स, ये मेरी होम करेंसी की salary थी जो मुझे तीन महीने में मुझे मिली है, और ये सारी मेरी सेविंग है, मुझे कुछ भी इसमें से खर्चा नहीं करना है। ये मेरी पूरी प्योर सेविंग है। सात सौ इंटू थ्री, सात या इक्कीस सौ डॉलर मेरे टोटल सेविंग है, ठीक है। ये मेरी पर्सनल अकाउंट में आए हैं। और फ्रेंड, जो मुझे यहाँ लोकल salary मिल रही है वो तो हर महीने मुझे मिलती रहती है खर्च करने के लिए, ठीक है। तो मैं हर महीने अपना खाने पीने के लिए यहाँ से हो जाता है मेरा, और जो मेरी सेविंग है वो, वो मैंने आपको बता ही दिया। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे salary का प्रोसीजर ऐसा है कि तीन तीन महीने में क्रेडिट होती है, जो होम करेंसी वाली है, आपको घर में जो लेके जानी है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर कंपनी तीन तीन महीने में दे, ज़्यादातर मोस्टली कंपनीज यहाँ पर जो है तीन तीन महीने में ही देती है। कोई कोई कंपनी है जो मंथली salary देती है, बट ज़्यादातर जो मैंने देखी है वो तीन तीन महीने में ही देखी है, तीन तीन महीने में salary देते हैं आपको होम करेंसी वाली। इसलिए फ्रेंड्स, मुझे तो salary मिल गई पहली, इक्कीस सौ डॉलर मेरे अकाउंट में आ चुके हैं। थोड़े से बैंक चार्जेस भी करते हैं, I think कितने कटे हैं वो, तीन सौ से चार सौ रुपये के आसपास बैंक चार्जेस कटे हैं डॉलर ट्रांसफ़र होने के, वो वो मेरे अकाउंट में आ चुका है क्रेडिट होके। मतलब उतना मेरे अकाउंट में से बैंक चार्जेस कटने के बाद जो salary बची है, वो मेरे अकाउंट में आ चुकी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ Africa में क्या है, कोई कोई तो ऐसे भी करते हैं तीन तीन महीने की salary चार चार पाँच पाँच महीने में भी देते हैं। तो ये सब आप पहले ही क्लियर कर लीजिए उनसे। अगर आप Africa में job के लिए जा रहे हैं तो ये चीज़ पहले ही क्लियर कर लीजिए, मुझे salary किस डेट को मिलेगी, कब मिलेगी, ये सब बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। यहाँ आने के बाद वो तीन महीने की salary चार महीने में, पाँच महीने में, छः महीने में देते हैं फ्रेंड्स। तो ये चीज़ पहले क्लियर कर लीजिए। मुझे भी नहीं पता चला था, लेकिन मैंने भी यहाँ पे बहुत से ऐसे केसेस देखे जो कि बोलते हैं कि तीन महीने हो गए, चार महीने हो गए, पाँच महीने हो गए, salary नहीं मिली है। बट ऐसा नहीं है salary मार लेते हैं, salary देते हैं बट टाइम लगा देते हैं। लेकिन फ्रेंड्स ये भी गलत ही है ना, अब हम घर कैसे चलाएंगे अगर तीन तीन महीने की salary हमें पाँच महीने में, छः महीने में अगर मिल रही है तो not possible ना कि घर हम चला सकते हैं अपना। वहाँ के खाने पीने के लिए हमें मिल जाते हैं पर्सनली, जो मतलब हर महीने हमें जो salary मिलती है खाने पीने के लिए लोकल करेंसी में, नायरा में, वो तो चलो ओके नो प्रॉब्लम। बट यार घर भी तो चलाना है ना, घर भी देखना है हमने। बहुत से ऐसे एक्सपेंस होते हैं जो फिक्स होते हैं, हर महीने होते ही होते हैं हमारे, तो उनको कैसे हम मेंटेन करेंगे, है ना। तो इसलिए ये चीज़ें पहले ही क्लियर करके जाएं आप। तो फ्रेंड्स जब भी आप Africa में job के लिए आए, यहाँ आने से पहले आप ये salary की डेट, salary ये सब पहले ही अच्छी तरीके से क्लियर कर लीजिए कंपनी से, ताकि बाद में आपको कोई प्रॉब्लम ना हो और आपको salary टाइम टू टाइम मिलती रहे और आप अपनी लाइफ एंजॉय कर सकें। तो फ्रेंड्स ये salary से रिलेटेड आज की जो मैंने वीडियो बनाई है, इसका मेन मोटिव यही था कि मैं आपको हर चीज़ के बारे में बताता रहूँ, चाहे वो salary हो या खाने पीने की चीज़ें हो या कुछ भी चीज़ हो। Africa से रिलेटेड मैं आपको हर चीज़ बताऊंगा फ्रेंड्स। बस अभी तो मैं खाली आपको थोड़ा सा ये नॉलेज दे रहा हूँ, उसके बाद आउटिंग करूँगा तो आपको हर चीज़ दिखाऊंगा Africa की, ठीक है ना। सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स चलते हैं, आज की वीडियो में इतना ही था, ज़्यादा नहीं था, बस salary बतानी थी मेरे को आप लोगों को, वो मैंने आपको बता दी है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो लाइक कर देना, ठीक है। अच्छी लगे तो शेयर भी कर देना और दोस्तों को जिनको ज़रूरत होगी Africa में आने की और Africa के बारे में उन्हें भी पता चल जाएगा कि क्या salary का है प्रोसीजर यहाँ पे। तो फ्रेंड्स चलते हैं, okay bye bye, take care.